सुदर्थाना पुलिस ने विगती किस नमंबर को ग्राम बंचेश शामगड के नीमगड गाउं में जमिनी विवाद में हुई छोटु काठात हत्या प्रकरण का खुलासा कर दिया है पुलिस ने हत्याकान को अजाम देने वाले पाच लोगों को गिरफतार भी कर लिया है पुत्र सुल्तान काठात निवासी सुवेदार का बारिया थाना सेंद्रा अनवर काठात पुत्र रतन काठात निवासी मिया पूर्या थान सेंद्रा इब्राहिम पुत्र पेमा काठात निवासी कन्या बावरी थाना सेंद्रा मकबूल काठात पुत्र शवन काठात निवास च्छोटू काठात के साथ खेत के रास्ते को लेकर विवाद चल रहा था है। खत्या के संदर्व में परजनों के ओर से दी गई शिकायत के बस दथाना दिकाई चिनाराम बेड़ा के पुलिस अधिक्षक चिनाराम जाट नहीं निदेश पर एक टीम का कठन कर मामले के जाच शुरू की जुरान जाच टीम ने गाउं के रास्ते पर लगे पचास विबिन के सिसिटीवी केमरे के फुटेज खंगालते हुए अपने मुखबिर तंत्र को सक्रिये किया गया लेकिन इस दुरान सभी आरोपी अपने घरों से फ्राग थे जाच के दुरान पुलिस टीम ने अथक प्रयास करते हुए दो बाल अपराध्यों को हिरासत में लेकर किशोर नियाले में पेश किया और शेश पाच आरोपियों को मंगलवार दे रात को अलग अलग ठीकानों से गिराफ़तार किया पुलिस के नुसर हत्या का मुख्य आरोपिन जामुद्दिन अभी भी पुलिस पकर से दूर हैं पुलिस टीम में सदर्थाना दिकाए चिनाराम बेड झाले ते